Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए newspaper के editorial पेज से एक आर्टिकल लेकर आई हूँ। तो स्टोरी की फॉर्म में है ये, तो इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे और इसका मीनिंग जानेंगे। एक एक वर्ड का मैं आपको translation करके बताऊंगी। काफ़ी अच्छी vocabulary है और सीखने के लिए भी जो मॉरल है वो बहुत अच्छा है। तो जब भी हम reading करते हैं, अगर हम वेराइटी पढ़ें, जैसे कि कभी newspaper से पढ़ लें, कभी मैगजीन से, paragraph, स्टोरी, आर्टिकल, तो अलग अलग टाइप के जब हम reading मटेरियल पढ़ते हैं हमारी reading काफ़ी इम्प्रूव होती है। तो आइए आज का टॉपिक शुरू करते हैं, seek the truth for yourself. Seek ढूंढना, ट्रूथ सच्चाई या सच, और योरसेल्फ मीन्स खुद के लिए, अपने आप के लिए। तो खुद के लिए या अपने लिए सच्चाई को ढूंढो, seek the truth for yourself. तो अब ये स्टोरी शुरू करते हैं। This is the story of a donkey. तो ये जो कहानी है वो एक गधे की है। A donkey who was walking along when night fell. A donkey एक गधा, who was walking, तो वॉज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाया हुआ है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की पहचान होती है। एक गधा जो कि जा रहा था, walking along when night fell. Night मतलब रात और फॉल का पास्ट टेंस हो गया फेल। फेल मीन्स पड़ी, जब रात पड़ी एक गधा वॉज वॉकिंग जा रहा था। He was not sure what his destination was. Sure मतलब निश्चित नहीं था और डेस्टिनेशन मतलब उसका पड़ाव कहाँ है, उसका जहाँ उसको पहुँचना है, कहाँ पे पहुँचना है, ये डेस्टिनेशन उसको पता नहीं था कि उसका आखिरी पड़ाव कहाँ है। He was not sure, वो सुनिश्चित नहीं था, what his destination was, कि उसका जो पड़ाव है वो कहाँ है। And how to reach it, how कैसे रीच पहुँचना है और वहाँ कैसे पहुँचना है, डेस्टिनेशन में कैसे पहुँचना है, ये उसको निश्चित नहीं था, वो श्योर नहीं था इसके बारे में। And what made it worse was that he could hear the sounds of wild animals in the forest. तो ये है कि what made it worse, it यहाँ जो है कि इस हालत को, कि एक तो उसको अपना गंतव्य स्थान पता ही नहीं है कहाँ जाना है, तो इस हालत को या इस हालात को और भी बदतर बना रहा था क्या, वर्स। ये जो है कंपैरेटिव डिग्री है, जैसे कि बैड, वर्स और वर्स्ट। तो बैड जो है वो हो गया पॉजिटिव डिग्री, वर्स होता है कंपैरेटिव डिग्री और वर्स्ट जो होता है वो होता है सुपरलेटिव डिग्री। तो यहाँ पे क्या है, वर्स कंपैरेटिव डिग्री, कि उसको और भी बदतर बना रहा था, जो उसकी हालत है अभी उसको और भी बदतर बना रहा था क्या, he could hear the animals sound, मतलब उसको आवाजें सुना रही, सुनाई दे रही थी जंगली जानवरों की, इन द फॉरेस्ट, जंगल में। Where he had been grazing all day. Where जहां he had been grazing, grazing मतलब चरना, जहां घास चर रहा था, ऑल डे पूरे दिन भर से। ये जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है देखिए, he had been plus verb first form में आईएनजी, ग्रेज में आईएनजी लगा हुआ है, तो ये पहचान होती है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। ठीक है, had been verb first form ING, past perfect continuous tense की पहचान होती है, जहां की वो सुबह से या पूरे दिन से घास चर रहा था। It was too dark for the donkey to see beyond his nose. ठीक है, देखिए एक जो स्ट्रक्चर होता है जिसमें टी डबल ओ और टी ओ इकट्ठे आता है, टू और टू, तो वो सेंटेंस का मतलब नेगेटिव बना लेता है। ठीक है, जैसे कि it was too dark for the donkey to see beyond his nose. Too dark मतलब इतना अंधेरा था, for the donkey to see, to see मतलब देखना, बियॉन्ड परे, his nose. तो इस फ्रेज का मतलब ये जो है to see beyond his nose, इसका मतलब होता है कि अपने आप के बारे में सोचना और अपनी इमीडिएट जो हमारी रिक्वायरमेंट है प्रेजेंट सिचुएशन में, है ना, अभी जो हमारी आवश्यकताएं हैं सिर्फ उसके बारे में सोचना, अपने बारे में सोचना। तो इतना अंधेरा हो गया डोंकी के लिए, गधे के लिए इतना अंधेरा हो गया कि वो उसको और कोई चीज से मतलब नहीं था, अभी वो सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है कि मैं कैसे इस जंगल से पार निकलूं। Fear gripped the donkey. Fear gripped मतलब फियर डर और ग्रिप्ड मतलब जकड़ना, तो डोंकी को, उस गधे को डर ने जकड़ लिया। As he peered into the darkness, as जैसे ही, पियर का मतलब होता है ध्यान से देखना, क्योंकि अंधेरा हो रखा है तो बहुत ध्यान से वो कोशिश कर रहा है देखने की कोई रास्ता है क्या निकलने का। तो फियर ग्रिप्ड, डर ने उसको जकड़ लिया गधे को, जैसे ही उसने ध्यान से देखना शुरू किया, इनटू द डार्कनेस, उस अंधकार में, अहेड आगे, to see if he could make something of it. तो टू सी देखने के लिए, if he could make something of, to make something of it, इसका मतलब हुआ कि कुछ हल निकालना, समझने की कोशिश करना कि क्या हो सकता है इस सिचुएशन में। So he was peering into the darkness ahead to see if he could make something of it. तो इसलिए जो गधा था वो बहुत ध्यान से आगे अंधकार में आगे की तरफ देख रहा था हल निकालने के लिए कि अभी क्या हो सकता है। Just as the donkey ambled about, just as जैसे ही द डोंकी एम्बल्ड अबाउट, इसका मतलब है कि इधर उधर घूमा, एम्बल्ड अबाउट इधर उधर घूमा, डायरेक्शन लेस, क्योंकि अब उसको पता ही नहीं है कहाँ जाना है, तो वो अभी क्या बन गया है, डायरेक्शन लेस, दिशाहीन, उसको ये नहीं पता लग रहा कौन सी दिशा में जाना है। An owl from a tree top, Hooted out to him. Owl मतलब उल्लू, फ्रॉम अ ट्री टॉप, पेड़ के ऊपर से, हूटेड जो आउल की साउंड होती है वो होती है हूट, तो उसने आवाज़ निकाली, आउट टू हिम गधे के लिए आवाज़ निकाली, हूटेड तो उसने आवाज़ निकाली। Buddy you can not see at night but I can. Buddy दोस्त, you can not see at night तुम रात में नहीं देख सकते हो, कैन नॉट सी नहीं देख सकते हो, एट नाइट रात को, बट I can लेकिन मैं देख सकता हूँ। Maybe I should become मैं बन सकता हूँ, your guide आपका मार्गदर्शक, गाइड मीन्स मार्गदर्शन करने वाला, तो कहता है कि मैं बन सकता हूँ आपका मार्गदर्शक, आपको रास्ता दिखाऊंगा, and show you the path, path मतलब रास्ता, और आपको रास्ता दिखाऊंगा। तो ये कौन कहता है? Owl. The donkey could not have asked for anything better. तो बेटर मतलब इससे बेहतर, तो जो गधा था, तो इस फ्रेज का मतलब हो गया वो इससे बेहतर, इससे बेहतर कुछ भी नहीं मांग सकता था। कुड नॉट हैव आस्क्ड, कुछ नहीं मांग सकता था, फॉर एनीथिंग बेटर, इससे बेहतर, ठीक है। तो जो गधा था इससे बेहतर वो कुछ भी नहीं मांग सकता था। उसको कोई दिशा दिखाने के लिए बोल रहा है कि मैं आपकी हेल्प कर दूंगा, तो उसके लिए बहुत ही खुशी की बात थी। ही गफाड, गफाड का मतलब होता है जोर से हंसना। ही गफाड विद जॉय, खुशी से वो हंसा जोर से, and invited the owl to sit on its back. Invited उसने आमंत्रित किया आउल उस उल्लू को, टू सिट बैठने के लिए, ऑन इट्स बैक अपने बैक पर, पीठ पर। With the owl perched delicately on his back. अब क्या हुआ, आउल उसके ऊपर बैठ गया, जो उल्लू है उसकी पीठ के ऊपर बैठ गया। विद the owl perched मतलब बैठकर, पर्च मतलब बैठना, जब कोई चिड़िया बैठती है उसको बोलते हैं पर्च। तो पर्च्ड बैठकर, डेलिकेटली नाजुक ढंग से, आराम से, ऑन his back उसकी पीठ पर, the duo made their way through the forest. Duo का मीनिंग होता है जोड़ी, दो की जोड़ी को बोलते हैं duo. The duo made their way अपना रास्ता बनाया, थ्रू द फॉरेस्ट उस जंगल से होकर। द आउल गेव डायरेक्शन, तो जो आउल था, उल्लू था, उसने रास्ता बताना शुरू किया, गेव डायरेक्शंस उसने रास्ता बताया। And the donkey followed them, और जो गधा था, फॉलो मतलब उसने अनुसरण किया उन्हीं आदेशों का, जो भी वो अभी डायरेक्शन बता रहा है, रास्ता दिखा रहा है, उसका उसने अनुसरण किया, उसको फॉलो किया। All night the arrangement worked out. All night पूरी रात, अरेंजमेंट जो भी प्रबंध किया था, जो बंदोबस्त किया था, वर्कड आउट मतलब वो ठीक रहा। तो पूरी रात जो है वो भी उन्होंने जो बंदोबस्त किया था कि कौन रास्ता दिखाएगा, कौन उसका पालन करेगा, ये सब ठीक ठाक चल रहा था। वर्कड वेल, इसने ठीक से काम किया। They manage to avoid wild animals. They इनके लिए प्रोनाउन यूज किया गया है आउल और डोंकी के लिए। दे मैनेज्ड टू, तो उन्होंने क्या किया, अवॉइड मतलब बचना या टालना, तो अवॉइड वाइल्ड एनिमल्स जंगली जानवर, and see the light of the day, और लाइट मतलब कि उजाला देखना, दिन का उजाला देखना। The sun rose as the team reached the forest's edge. The sun rose, rise का पास्ट टेंस हो गया, रोज जो सूरज है वो उगा, एज द टीम जो टीम थी उन दोनों की, रीच्ड पहुँची, फॉरेस्ट के एज मतलब किनारे पर। And a new day was born, और एक नए दिन की शुरुआत हुई। वॉज बॉर्न मतलब नए दिन की शुरुआत हुई। In the sunlight the donkey could see very well. अब जब उजाला हो गया है, इन द सनलाइट धूप की रोशनी में, द डोंकी कुड सी, जो गधा था वो देख सकता था, वेरी वेल बहुत अच्छे तरीके से। But the owl was blinded by the light, लेकिन जो आउल था, उल्लू था, वॉज ब्लाइंडेड, वो तो बिल्कुल अंधा हो रहा था इतनी चमकीली लाइट से, क्योंकि जो उल्लू होते हैं वो दिन भर नहीं देख पाते, रात को देख पाते हैं। तो इतनी तेज रोशनी थी कि जो उल्लू था बहुत तेज रोशनी थी उसके लिए। For a few minutes there was confusion, तो कुछ टाइम के लिए, कुछ मिनटों के लिए, देयर वॉज कंफ्यूजन मीन्स कुछ गड़बड़ी थी, कुछ ठीक नहीं चल रहा था। देयर वॉज कंफ्यूजन, कंफ्यूज हो गए दोनों के दोनों। But the owl having donned the guide's hat, तो लेकिन जो आउल उल्लू था, having donned the guide's hat, guide अभी आपको बताया था मार्गदर्शक, और डॉन्ड मतलब पहनकर, हैविंग डॉन्ड क्योंकि उसने गाइड की हैट, यहाँ, यहाँ पर होगा हैट का मतलब है कि रोल जो है गाइड का, मार्गदर्शक का रोल जो है उसने निभाया हुआ था यहाँ पे। Having donned the guide's hat, कि उसने जो ये गाइड की हैट टोपी पहन रखी थी, was reluctant to give up. Give up मतलब त्याग देना, और रिलक्टेंट मीन्स नॉट वांटिंग, मतलब वो नहीं चाह रहा था कि इसको वो त्यागे, क्योंकि अभी उसका कौन सा रोल है, डोमिनेटिंग रोल है, वो अभी बॉस बना हुआ है। Was reluctant to give up the leadership role, तो वो तैयार नहीं था त्यागने के लिए अपना नेतृत्व वाला रोल, जो रोल उसको अभी भूमिका मिली हुई है वो त्यागने को तैयार नहीं था, चाहे उसको दिखाई भी नहीं दे रहा सुबह की रोशनी में। The owl was too attached to his seat on the donkey's back, तो जो आउल था, उल्लू था, was too attached to his seat. अब इसका भी जो टू और टू अभी आपको बताया था, अगर एक ही सेंटेंस में यूज हो तो उसका मीनिंग क्या होता है, नेगेटिव होता है, कि वो ज्यादा ही कुछ अटैच हो गया था, बंध गया था अपनी इस सीट से, मतलब उसको ज्यादा प्यार हो गया था इस सीट से जो कि डोंकी की बैक, उसकी पीठ पर थी। And the power it gave him, और जो पावर शक्ति उसको मिल रही थी इस रोल से। So even though the owl could see nothing, he continued to give directions. So इवन दो चाहे द आउल जो उल्लू था कुड सी नथिंग वो कुछ भी नहीं देख सकता था। ही कंटिन्यूड उसने जारी रखा टू गिव डायरेक्शंस मतलब रास्ता दिखाना या रास्ता बताना उसने जारी रखा। The donkey did not think much about the arrangement तो जो गधा था डिड नॉट थिंक मच उसने ज़्यादा नहीं सोचा। डिड के साथ देखिए वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगी हुई है और हमेशा डिड के साथ यही वर्ब फ़र्स्ट फॉर्म लगती है। तो डोंकी ने ज़्यादा कुछ नहीं सोचा इसके बारे में अबाउट द अरेंजमेंट जो बंदोबस्त किया हुआ था दोनों ने that was well suited to the night but defective during the day तो गधे ने भी इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा कि अब सुबह तो मैं देख सकता हूँ पूरी तरीके से और जो ये उल्लू है वो ढंग से नहीं देख सकता, लेकिन क्या है, इस अरेंजमेंट इस बंदोबस्त के बारे में जो कि अनुकूल था वेल सूटेड मतलब जो कि अनुकूल था रात के लिए but defective during the day defective मतलब दोषपूर्ण था दिन के लिए। लेकिन फिर भी क्या है, उसने कुछ भी इसके बारे में आवाज़ नहीं उठाई। He did not realise that he could see and did not need owl's help तो उसने ही डिड नॉट रियलाइज़ उसने ये नहीं समझा। डिड के साथ फिर से वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगी है, उसने नहीं समझा दैट ही कुड सी वो देख सकता है and did not need owl's help और उसको आउल की, अब इस उल्लू के मदद की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। नेविगेटिंग द फॉरेस्ट नेविगेटिंग मतलब चलना, आगे चलना, अपना रास्ता ढूंढना, रास्ता निकालना इस जंगल में। Even though he did not require a visual guide now he continued to accept the owl as his guide ठीक है तो ये है इवन दो चाहे ही डिड नॉट रिक्वायर उसको ज़रूरत नहीं थी अ विजुअल गाइड जो कि अब उसका मार्गदर्शन करे, रास्ता दिखाए विजुअल मतलब रास्ता दिखाए उसको। ही कंटिन्यूड उसने जारी रखा टू एक्सेप्ट स्वीकार करना the owl as his guide owl को अपने मार्गदर्शक के रूप में स्वीकार करे रखा उसने। He never attempted to use his head और eyes and perceive that he could see during the day. He never attempted उसने कभी भी कोशिश नहीं की टू यूज हिज हेड अपना दिमाग यूज करने की और आईज अपनी आँखें यूज करने की एंड परसीव परसीव मतलब समझना दैट ही कुड सी कि वो देख सकता है ड्यूरिंग द डे दिन के दौरान तो अब वो देख सकता है। अब उसने अपना दिमाग बिल्कुल ही बंद कर लिया क्योंकि उसको एक मार्गदर्शक मिल गया था, इसलिए उसने अपना दिमाग बंद किया। ये भी नहीं देख रहा है कि दिन में तो मैं बिल्कुल सही तरीके से देख सकता हूँ। Hence he did not need a guide तो इसलिए उसको गाइड की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, अभी मार्गदर्शक की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। He continue to follow the owl's directions और उसने जारी रखा फॉलो करना, अनुसरण करना आउल के जो दिशा निर्देश दे रहा था उसको। Which were not based on knowledge of the path ahead. Which were, यहाँ पे जो विच है वो डायरेक्शंस के लिए है कि जो भी उसको रास्ता दिखा रहा है, जो कि वर नॉट बेस्ड, वो निर्भर नहीं थे, ऑन नॉलेज, ज्ञान के, ऑफ द पाथ अहेड, आगे के रास्ते के लिए। मतलब आउल तो बस बेसिर पैर के डायरेक्शंस दे रहा है उसको और गधा जो है आंखें बंद करके उसको फॉलो कर रहा है। At one point the owl instructed the donkey. At one point, एक समय पर तो क्या हुआ, द आउल इंस्ट्रक्टेड, उसने निर्देश दिया डोंकी को टू टर्न लेफ्ट, कि वो बाएं मुड़े, एंड इमीडिएटली राइट, और जल्दी से तुरंत ही फिर राइट मुड़ जाए, दाएं मुड़ जाए। The donkey could see a deep fast moving river down the cliff. अब जो डोंकी था, गधा था, ही कुड सी, वो देख सकता था एक डीप, गहरी, फास्ट मूविंग, तेजी से बहती हुई रिवर, नदी, डाउन द क्लिफ, एक बड़े से टीले के नीचे वो ये सब देख सकता था। But he was following the guide, लेकिन वो तो फॉलो कर रहा था, अनुसरण कर रहा था अपने मार्गदर्शक का। देखिए ये वॉज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा हुआ है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है ये वाला स्ट्रक्चर, कि वो तो अनुसरण कर रहा था एंड नॉट थिंकिंग, और नहीं सोच रहा था। So he did just as he was told, तो इसने वही किया बिल्कुल वैसा जैसा कि उसे कहा गया था। ही वॉज टोल्ड, वॉज के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म है, पैसिव में है ये वाला स्ट्रक्चर, जैसा उसको बताया गया था उसने वैसे ही किया। The donkey fell directly into the river, तो जो डोंकी था, गधा था, वो फेल, गिर गया, डायरेक्टली सीधे इनटू द रिवर, उस नदी में, एंड ड्राउंड, और डूब गया। और आउल जो है वो तो उड़ गया और डोंकी है वो तो डूब गया रिवर में। ये जानते हुए भी कि उसको सब कुछ दिखाई दे रहा है और खतरा भी उसके आगे है, फिर भी वो तो सिर्फ आज्ञा का पालन करता रहा आंखें बंद करके, और फिर रिवर में गिरा और तब डूब गया। तो इस कहानी से हमको ये शिक्षा मिलती है, यहाँ पे ये बताया गया है, the tale of donkey and owl is a metaphor for the relationship. तो जो tale, tale T A L E मतलब टेल कहानी, डोंकी और आउल, गधे की और उल्लू की जो ये कहानी है ये एक मेटाफर है। मेटाफर का मतलब होता है रूपक या उपमा। जब हम एक चीज को बताने के लिए किसी दूसरे चीज से उसका कंपैरिजन करते हैं, जैसे कि अगर मैं ऐसे कहूँ कि करप्शन, भ्रष्टाचार एक तरह की डिजीज है, तो मैंने भ्रष्टाचार का कंपैरिजन कर दिया डिजीज बीमारी से, एक तरीके की बीमारी है, ठीक है। जैसे बीमारी बर्बाद कर देती है बॉडी को, उस तरीके से भ्रष्टाचार भी जहां होगा वो उस सोसाइटी को बर्बाद कर देगा। तो मेटाफर की तरह यूज किया गया, डोंकी का रोल भी एक उपमा की तरह यूज किया है, और आउल, उल्लू की भूमिका भी मेटाफर रूपक की तरह यूज किया गया है फॉर रिलेशनशिप, जो संबंध है between seeking guidance and maintaining personal discernment. ये एक उपमा की तरह यूज किया गया है दो चीजों के संबंधों के बीच में। एक है सीकिंग गाइडेंस, गाइडेंस मतलब सहायता और सीकिंग ढूंढना, खोजना, तो सहायता खोजना या मार्गदर्शन लेना, and maintaining personal discernment, discernment मतलब सूझबूझ या अपने खुद के विचार, ठीक है, मेंटेन करके रखना, बनाए रखना, पर्सनल व्यक्तिगत। तो किन चीजों के बीच में मेटाफर है ये कि एक तो है गाइडेंस ढूंढना, सहायता ढूंढना, लेकिन साथ ही साथ व्यक्तिगत सूझबूझ भी बनाए रखना। Acknowledge the value of mentors. अब दूसरा वैल्यू जो हमको मिला है, मॉरल मिला है, वो है एक्नॉलेज, स्वीकार कीजिए द वैल्यू, मूल्य ऑफ मेंटर्स, अपने गुरुओं का, but also retain the ability to think critically, लेकिन बनाए रखो एबिलिटी, क्षमता, टू थिंक सोचने की, क्रिटिकली उसके गुण दोष देखकर, समझकर, ठीक है, तो गुण दोष की दृष्टि से उसको बोलते हैं critically. And trust your own perception, अपने परसेप्शन मतलब धारणा, ओन खुद की। तो एक तो है कि चलो जो आपके गुरु आपको वैल्यू देते हैं, मूल्य देते हैं, उनको आप स्वीकार कीजिए, बट ऑल्सो लेकिन साथ ही रिटेन बनाए रखिए अपनी खुद की सोचने समझने की क्षमता, और ट्रस्ट योर ओन परसेप्शन, और अपनी खुद की धारणाओं पर, अपनी खुद की सोच पर, समझ पर भी विश्वास बनाए रखो। कहने का मतलब है कि आंख बंद करके और दिमाग बंद करके किसी के भी आदेशों का पालन करते नहीं रहना चाहिए। अपने विचार, अपनी समझ, अपनी बुद्धि का भी इस्तेमाल करना चाहिए, उसको भी प्रयोग में लाना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आई होप आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी, इसका मॉरल भी अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you friends for watching, have a nice day.